क्लास में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है बच्चों। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नया चैप्टर जो है इकाई नंबर पाँच, बीजी व्यंजकों का भाग एवं गुणनफल। इसके पहले के चैप्टर जो है हम इसके पहले की वीडियो क्लासेस में पढ़ चुके हैं। अगर आपने अभी तक अपना काम कंप्लीट नहीं किया है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, class 8th maths की जो प्लेलिस्ट है उसमें वीडियो डले हुए हैं क्रम से, उनको देखिए, अपना काम कंप्लीट कीजिए, समझिए प्रश्नों को, उसके बाद ही आगे बढ़िए। तो यहाँ पर चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं अपने चैप्टर की ओर, जो है बीजी व्यंजकों का भाग एवं गुणनफल। तो ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले बच्चों हम कुछ बातों को जानना जानते हैं कि चर राशियाँ क्या होती हैं, अचर राशियाँ क्या होती हैं, बीजी व्यंजक क्या होते हैं। इसके बाद हम किस तरीके से प्रश्नों को हल करना है उसके बारे में जानेंगे। तो यहाँ पर बच्चों सबसे पहले बात करते हैं अचर राशियों की। अचर राशियाँ क्या हैं तो और चर राशियों को जानेंगे। यहाँ दो वर्ड आपके जो चैप्टर है इसमें प्रयोग किया जाएगा। तो अचर राशि और चर राशि क्या है। अचर, यहाँ ध्यान दीजिए बच्चों, आ से अचर, आ से अंक, क्या है, आ से अचर और आ से है अंक। तो जितने भी अंक होंगे वो सारे क्या कहलाएंगे, आपके अचर राशि के अंतर्गत आएंगे, अचर राशि कहलाएंगे। समझ में आ गया बच्चों, आ से अंक, आ से अचर, यानी ये सारे अंक जो हैं वो अचर राशि कहलाएंगे। अब बात करते हैं चर राशियों की कि चर राशियाँ किन्हें कहा जाएगा। तो जितने भी एक्स वाई जेड या ए बी सी डी के अक्षर उपयोग किए जाते हैं वो सारे क्या, वो सारे जो है वो क्या कहलाते हैं, चर राशि कहलाते हैं। और इसमें X Y Z P T, कभी कभी ए बी, इस तरीके से जो है यूज़ किए जाएंगे। अंक रहेंगे तो वो अचर राशि कहलाएंगे और चर राशि कौन से कहलाएंगे, जो एक्स वाई जेड जनरली हम यूज़ करते हैं वो सब क्या कहलाएंगे, चर राशियाँ कहलाएंगी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं जो आपके चैप्टर में एक शब्द आया है बीजी व्यंजक की, कि बीजी व्यंजक क्या होते हैं। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, बीजी व्यंजक जब इन चर राशियों को और अचर राशियों को मिला दिया जाता है तो इनके मिलाने से जो है वो बीजी व्यंजक बनते हैं। जैसे अगर हम एग्जाम्पल लेके चले बच्चों, तो टू एक्स स्क्वायर है, इसमें चूँकि चर यानी अंक भी है और एक्स वाई जेड वाला भी है, तो यानी चर राशि भी है और अचर राशि, तो इनको मिलाने से जो व्यंजक बन रहा है ये बीजी व्यंजक कहलाएंगे। जैसे थ्री वाई स्क्वायर हो गया, ये वाई है, इसमें जो अचर राशि है वो क्या है तीन, और चर राशि क्या है वाई। इसी तरह फोर एक्स स्क्वायर वाई, इसमें जो है अंक चार जो है वो क्या है अचर राशि है, और चर राशि जो है हमारा एक्स स्क्वायर वाई जो है एक्स वाई यानी कि चर राशि है। तो इस प्रकार चर और अचर राशियों को मिलाने से क्या बनता है, बीजीय व्यंजक बनता है। अब यहाँ पर देखिए हम बात कर लेते हैं एक चर में बहुपद की। तो एक चर, चर मतलब हो गया जो एक्स वाई जेड है, यानी जिसमें केवल एक ही चर राशि हो, यानी एक्स है तो केवल एक्स एक्स वाले पद हैं, वाई है तो केवल वाई वाले पद हैं, एक ही चर राशि का प्रयोग होता है। तो ऐसे चर जो होंगे उससे बने हुए व्यंजक क्या कहलाएँगे? एक चर में बहुपद कहलाएँगे। जैसे मान लीजिए हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं बच्चों, y square plus five y plus six, ठीक है। तो इसमें जो ये है, ये केवल एक ही चर यानी कि वाई, देखिए सब में पद में क्या आया, वाई आया है या तो फिर अंक आए हैं, तो यानी केवल एक ही जो है चर राशि कौन सी है, वाई में बहुपदीय जो है बीजी व्यंजक है। बहुपद मतलब जिसमें एक से ज़्यादा पद हैं वो क्या कहलाते हैं, बहुपद कहलाते हैं। यहाँ पे देखिए तीन पद इसमें दिखाई दे रहे हैं, एक पद, दो, एक पद, दो पद, तीन पद, ठीक है। तो ये जो है वो बहुपदीय है, इसको यहाँ पर इसको क्या यूज़ किया जाएगा, इसके लिए शब्द बहुपदीय बीजी व्यंजक है, ठीक है। तो ये अभी इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल लेके चलते हैं बच्चों। तो यहाँ पर जैसे a square plus three a b plus b square है, तो यहाँ पर दो चर हैं, कौन कौन से हैं, ए और बी। आपको इसमें क्या देखने को मिल रहा है, ए भी देखने को मिल रहा है और बी भी। तो ये दो चर ए तथा बी में बहुपदीय बीजी व्यंजक ये है। कौन सा, a square plus three a b plus b square. तो समझ में आ गया बच्चों कि एक चर और बहुपद जो है वाले बीजी व्यंजक किसे कहा जाएगा, यानी एक एक चर में कौन से बहुपद हैं, ठीक है, और बहुपद वाले जो है वो बीजी व्यंजक कौन से, दो चर वाले कैसे होंगे, ये आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं बच्चों, एक बात हम और कर लेते हैं बच्चों, जिसमें जिस जो है घात, यानी जो बहुपद है आपका उसमें जो है वो घात कितना है या बहुपद की घात कितनी है। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई भी व्यंजक दिया गया है, जैसे टू एक्स की power four minus four x square plus twelve, तो यहाँ पर आप देख के ही समझ पा रहे होंगे तुरंत ही कि यहाँ पर केवल एक्स दिख रहा है, यानी कि ये एक चर एक्स में बहुपद है, ठीक है। अब इसकी विभिन्न पद यानी कौन कौन से पद हैं, इसमें टू एक्स की पावर फोर है, ठीक, माइनस फोर एक्स स्क्वायर है और ट्वेल्व है, तीन चीज़ें हैं यहाँ देखिए, एक, दो और ये तीन, ठीक है। अब यहाँ पर इनमें जो है अधिकतम घात देखेंगे कि अधिकतम घात जो है कितनी है। तो यहाँ पर देखिए अगर अधिकतम घात की बात करें तो सबसे पहला पद अगर हम लेते हैं टू एक्स की पावर फोर, तो यहाँ पर टू एक्स की पावर जो फोर है, तो यहाँ जो टू एक्स की पावर फोर दिया गया है बच्चों, तो इसमें अगर घात की बात करें अगर हम, तो यहाँ पर जो है वो टू एक्स की पावर फोर की अधिकतम घात कितनी है, चार। इसी तरह माइनस फोर एक्स स्क्वायर की दो और ट्वेल्व की, तो यहाँ पर देखिए जहाँ पर अंक दिया है तो उसके बगल में हम ट्वेल्व इंटू एक्स की पावर ज़ीरो लिख सकते हैं, क्योंकि एक्स की पावर ज़ीरो का मान वन होता है, यानी वहाँ पर ट्वेल्व के बाद अगर कुछ नहीं लिखा है, खाली अंक है, है ना, तो अचल राशि है, तो उसका मतलब है वहाँ पर एक्स की पावर क्या है, ज़ीरो है, ठीक है। इसी तरीके से हम इसमें भी निकाल सकते हैं कि ये दो घात का बहुपद है, क्योंकि वाई की जो है घात जो है वो क्या है, दो है, ठीक। तो यहाँ पर जो है अगर हम यहाँ पर देखें तो पहला जो पद था वो चार पद का जो है चार घातांक वाला बहुपद था, दूसरा वाला जो है दो घात का बहुपद है, और इसी तरीके से जो है अधिकतम घात हम काउंट करते जाएंगे कि अधिकतम घात कितनी है और वो उतने ही घात का जो है वो बहुपद कहलाएगा। जैसे कि अगर हम और एक चीज़ लेके चलते हैं कि घातों को, जैसे मान लीजिए अगर आपके पास में दो हैं, एक्स और वाई दो जो हैं वो चर राशियाँ दी गई, तो किस तरीके से हम ज्ञात करेंगे। तो यहाँ देख लीजिए बच्चों की जैसे मान लीजिए माइनस फोर वाई क्यूब और सॉरी एक्स क्यूब और वाई स्क्वायर दिया गया है, तो इसमें एक्स और वाई के जो घातांक होंगे अगर मल्टीप्लाई के रूप में दिया है, ध्यान दीजिएगा बच्चों, मतलब एक साथ दिया हुआ है, कोई भी चीज़ उसके बगल में प्लस माइनस नहीं है, तो ये पूरा एक पद कहलाएगा। तो यहाँ पर माइनस फोर एक्स की पावर थ्री वाई की पावर टू, ठीक है, तो इसमें घातांकों का हम योग करेंगे, किसके घातांकों का, जो एक्स की पावर है और वाई की पावर है, तो दोनों की घातांकों को जोड़ देंगे तो पाँच आ जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट वाले में है five x square y square में, तो इनकी घातांकों को जोड़ेंगे तो एक्स की घात भी दो है, वाई की घात भी दो है, तो टोटल घात कितनी आ गई, चार। इसी तरह वाई क्यूब में बात करेंगे हम, तो यहाँ पर जो है घातांकों का योग, तो यहाँ पर एक्स की कोई पावर नहीं है, वाई की घातें तीन है, तो घातांकों का योग जो है तीन हो जाएगा। तो इस प्रकार से बच्चों जो ये हमारा बहुपद है, अब यहाँ पर मैक्सिमम पावर कितनी है, तो अधिकतम मान, अधिकतम ध्यान दीजिएगा बच्चों, अधिकतम मान जो होगा वही उस बहुपद की क्या कहलाएगी, घात कहलाएगी। तो यहाँ पर बहुपद की अधिकतम घात कितनी हो गई, पाँच मैक्सिमम है, तो बहुपद की अधिकतम घात जो है वो पाँच आ रही है, यानी बहुपद की घात भी कितनी होगी, पाँच होगी। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पर बढ़ते बच्चों की किस तरीके से एक पदी मान लो व्यंजक है, उसमें एक पदी दूसरे व्यंजक से हम भाग करें, तो यहाँ पर दो प्रक्रियाएं हैं भाग करने के लिए, दो मेथड से आप भाग कर सकते हैं, एक बार समझ लेते हैं, इसी पर आधारित आपकी प्रश्नावली के सवाल है। तो यहाँ पर देखिए पहला मेथड क्या है, प्रथम विधि, जैसे मान लीजिए आपके पास में दिया है कोई भी व्यंजक दिया है, एक पद का व्यंजक दिया हुआ है, यानी उसमें केवल एक ही पद है और प्लस माइनस आगे करके कोई पद नहीं दिया गया, ये पूरा पूरा एक पद है क्योंकि उसमें जो है प्लस और माइनस करके आगे पद नहीं दिए गए हैं। तो उसमें एक पद ही दूसरे व्यंजक से भाग दे रहे हैं अगर हम, तो हम जो जिससे भाग दे रहे हैं बच्चों उसको बाहर निकाल लेंगे, जो हमारा जो जो है twelve x cube y square में से, तो चूँकि माइनस फोर एक्स वाई से भाग दे रहे हैं तो माइनस फोर एक्स वाई निकालने के बाद जो बचेगा वो साइड में लिख देंगे, और बटे में चूँकि भाग का मतलब होता है बटे में लिखना, तो बटे में करके फिर ये कैंसिल हो जाएंगे और ये आपका जो है वो आंसर आ जाएगा। समझ में आ रहा है, minus three y x square y जो है आपका आंसर हो जाएगा, बाकी minus four x y minus four x y ऊपर नीचे से कट जाएंगे। तो ये हो गया आपका प्रथम मेथड या फर्स्ट मेथड हो गया। अब सेकेंड विधि भी देख लेते हैं हम जनरली इसमें करते क्या हैं। तो यहाँ पर देखिए भाग करते हैं जब हम, तो यहाँ पर घातांकों का नियम हम प्रयोग करेंगे। जैसे कि मान लीजिए twelve x cube y square में अगर हम बात करें तो ट्वेल्व क्या है आपका, अचर है, और एक्स क्यूब वाई स्क्वायर वाला जो पद है वो क्या है, चर राशियों से बना हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जब हम भाग कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है जो घातांक के नियम में एक जैसे जो जो चर राशियाँ हैं और अचर राशियाँ हैं, तो जो अचर राशियाँ यानी अंक जो होंगे वो आपस में कट जाएंगे। जैसे हम भाग की प्रक्रिया में करते हैं, आपस में काटते हैं, वैसे कट जाएंगे। और जो अचर राशियाँ हैं उसमें घातांकों का नियम लग जाएगा। अगर बटे में है तो ऊपर जाने पर घातें घट जाएंगी और सेम चीज़ से होगा। अगर मान लीजिए यक्स है तो यक्स से यक्स की घात घटेगी और वाई में वाई की घात घटेंगी। तो यहाँ जैसे मान लीजिए है, अगर हम भाग करेंगे तो यहाँ माइनस चार दिया, चार एक कम चार, चार तिहाई बारह, माइनस तीन आ गया यहाँ पर। अब यहाँ पर जब पावर दिया है इसके बाद एक्स क्यूब और यहाँ पे यक्स है तो यक्स क्यूब है तो यानी एक्स की क्यूब माइनस वन कर देंगे। जब ऊपर जाएगा बच्चों तो एक्स की पावर में तीन माइनस एक हो जाएगा। इसी तरह वाई की पावर क्या हो जाएगा, दो माइनस एक, तो बचेगा क्या आपके पास में माइनस थ्री, ठीक है, और एक्स स्क्वायर, यहाँ तीन में से दो एक गया तो दो बचेगा, तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और वाई की पावर क्या हो जाएगा, दो में से एक गया एक, यानी three minus three x square y, ठीक है। अब इसी तरीके से जो है वो प्रश्नावली के प्रश्न है। तो चलिए यहाँ पर आ, हम प्रश्नावली को करते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ निष्कर्ष भी हमारा निकल के आ रहा है, उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं बच्चों। तो दो एक पदी व्यंजक के भाग का संख्यात्मक गुणांक जो रहेगा उन व्यंजकों के संख्यात्मक गुणांकों का भागफल होगा, ठीक है, यानी कि हम संख्यात्मक मान में जो है जिस तरीके से भाग करते हैं उस तरीके से ही भाग करेंगे। और दो एक पदी व्यंजकों के भाग का चर गुणांक जो रहेगा, चर राशियाँ जो रहेंगी उन उन व्यंजकों के चर गुणांकों का भागफल होंगे, यानी हम चर राशियों में चर राशियों का करेंगे, अचर राशियों में अचर राशियों का करेंगे। चलते हैं अपनी प्रश्नावली की ओर बच्चों। यहाँ देखिए पहला प्रश्न जो दिया गया है आपका अभ्यास 5a। तो यहाँ पर देखिए भाग करने के लिए दिया गया है, का है आपका eight x square y z में टू एक्स वाई से हमें भाग करना है। आइए देखते हैं इसको किस तरीके से हल करेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि eight x square y z में टू एक्स वाई से हमें भाग करना है। तो यहाँ पर जो है eight x square y z लिखा हमने ऊपर और बटे में टू एक्स वाई कर दिया। अंकों को अंकों से भाग देना है, जो कट रहा है काटेंगे तो दो एक कम दो, ठीक है, और दो चौको आठ, ये यहाँ पे आ गया आपका। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा बच्चों, ऊपर वाले पद में यक्स स्क्वायर है, नीचे वाले में यक्स है, तो यहाँ यक्स की घातें क्या, जब नीचे ऊपर से और नीचे अगर एक जैसे पद हैं तो एक ही जैसी चर राशियों में जो है वो घातांक का नियम लगेगा। तो यहाँ पर एक्स की पावर क्या हो जाएगी, टू माइनस वन। इसी तरीके से कोई यहाँ पे वाई है तो वाई वाई एक ही है, तो यहाँ पे भी काट सकते हैं या तो सीधे घटा भी सकते हैं, ठीक है। और जेड सिंगल है तो यहाँ पर जेड हो गया, तो आप वाई को सिंगल सिंगल काट भी सकते हैं या तो फिर इस तरीके से आगे जिस तरीके से बताया गया उसमें घटा भी सकते हैं। तो यहाँ पर फोर, यहाँ पर दो में से एक गया या तो क्या जाएगा एक, तो यानी एक्स की फोर एक्स हो गया। वाई की, वाई में देखिए पावर यहाँ पे कितना है, वन माइनस वन यानी वाई की पावर ज़ीरो आ जाएगा, जेड आ जाएगा। अगर आपने डायरेक्ट काट दिया है तो ये वाला स्टेप जो है आपका नहीं आएगा, आप सीधे जो है फोर एक्स जेड भी लिख सकते हैं। यहाँ पर फोर एक्स, चूँकि वाई की ए की पावर ज़ीरो बराबर वन होता है, तो यहाँ पर फोर एक्स जेड आपका आंसर आ जाएगा। समझ में आया बच्चों?
है ना आसान? इसी तरीके से इसका एक और प्रश्न हम लेके चल रहे हैं। इसका गा वाला प्रश्न दिया गया है A square minus B square में ए प्लस बी से आपको भाग देना है। तो यहाँ पर आपको बच्चों फार्मूला पता है, A square B, A square minus B square बराबर क्या होता है, A plus B A minus B. तो यहाँ पर देखिए हम इसी तरीके से A plus B A minus B लिख लेंगे और ए प्लस बी नीचे भी है, ए प्लस बी ऊपर भी है, तो यहाँ पर ये दोनों क्या हो जाएंगे आपस में कट जाएंगे, बचेगा क्या आपके पास में ए माइनस बी बचेगा, जो कि आपका आंसर आ जाएगा। तो इसी तरीके से बच्चों आप ये का प्रश्न हम लोगों ने हल किया, गा प्रश्न किया और खा प्रश्न जो है और घा प्रश्न आपका होमवर्क हो गया, उसको करिएगा। अगर नहीं बनेगा, नहीं समझ में आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर बच्चों। तो यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न जो है उस वो दिया है आपका सरल कीजिए। सरल कीजिए मतलब कि आपको इसको जो है जैसा दिया हुआ है उसको सॉल्व करना है और छोटे पद में हल करना है। यहाँ पर का प्रश्न दिया हुआ है बच्चों बत्तीस एम की घाते तीन वाई की घाते दो, या इसी तरह से बत्तीस एम क्यूब वाई स्क्वायर पढ़ सकते हैं बटे फोर एम स्क्वायर वाई। तो इसको देखते हैं बच्चों किस तरीके से हम हल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्या करेंगे हम सबसे पहले, यहाँ पर जो अंक वाले हैं वो अंक से काट देंगे, चार एक कम चार, चार अठे बत्तीस, यहाँ पर ऊपर आठ आ गया। अब क्या करना है, चूँकि एक जैसे पद है एम वाले और एक जैसे पद है वाई वाले, तो यहाँ पर बच्चों एम की जो है वो पावर ऊपर जाने पर जो है बटे वाला एम है उसमें से घटेगा और इसी तरह वाई की में भी पावर में घट जाएगा। तो यहाँ पर एट हो गया, एम की घाते तीन है ऊपर और नीचे वाले में क्या है बच्चों दो है, तो तीन माइनस दो हो गया। इसी तरह वाई की घाते दो माइनस एक हो गया, एट तीन में से दो हो गया, एक केवल बचेगा यानी एट एम, और इसी तरह वाई में भी दो में से एक गया, एक बचेगा यानी एट एम वाई, ये आपका आंसर हो गया। तो बहुत आसान है बच्चों, सरल कीजिएगा, इस तरीके से आप इसके प्रश्नों को हल कर सकते हैं। अब इसी तरीके से बच्चों का के जैसा ही आपका जो है वो गाप सवाल है, बस वो आपका होमवर्क हो गया। खा प्रश्न बच्चों जो है वो एकदम घा के जैसा है, तो हम खा वाला प्रश्न ना करके घा वाला करते हैं। खा और भी आसान है इसलिए वो आपको होमवर्क के लिए दिया जा रहा है। और घा प्रश्न को हम देख लेते हैं, उसको भी किस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं प्रश्न को। तो यहाँ देखिए बच्चों जो घा प्रश्न दिया गया है हमारा वो है हमारा, ये देखिए नाइन ए स्क्वायर, यहाँ पर देखिए नाइन ए स्क्वायर दिया गया है आपका minus twenty four A plus eighteen A cube बटे थ्री ए। तो जो ये यहाँ पर देखिए बहुपद है, एक पद, दो पद, तीन पद, क्योंकि बीच में आपस में तीन चीज़ें जो है वो जुड़ी हुई है ना ये, तो ये क्या हो जाएगा हमारा बहुपद हो जाएगा। तो इसमें जो है बच्चों हम किस तरीके से करेंगे, और जो बटे में दिया गया है वो एक पद है, तो बहुपद में हम एक पद का भाग कर रहे हैं। तो जो यहाँ पर देखिए बच्चों बटे में पूरी बड़ी सी लाइन दी गई है, फिर से ध्यान से समझिए बच्चों, ये जो बटे में पूरी बड़ी सी लाइन दी गई है इसका मतलब हुआ कि ये थ्री ए जो है वो सबके बटे में है, तो अलग-अलग हम सब में थ्री ए का भाग कर देंगे। जैसे नाइन ए स्क्वायर बटे थ्री ए, बीच वाला है ट्वेंटी फोर ए बटे थ्री ए, और इसी तरह एटीन ए क्यूब बटे थ्री ए। अब यहाँ पर सेम वही प्रक्रिया करनी है, अंक को आपस में काटना है और जो चर राशियाँ हैं उनको जो है आपस में पावर जब हम ले जाएंगे नीचे बटे वाली को तो ऊपर जाने पर घातें घट जाती है। हमने पढ़ा ना बच्चों, x की पावर m बटे x की पावर n अगर है तो क्या हो जाता है, x की पावर m माइनस एन, ठीक है। तो यही फार्मूला अप्लाई होगा इसमें और इसके अनुसार जो है यहाँ पर घातें आपस में ऊपर जाने पर घट जाएंगी। तो यहाँ पर जो कट रहा है आप काट दीजिए, अगर ए ए जैसे है तो यहाँ काट दिया हमने, इसमें से ए की पावर टू माइनस वन हो गया, ए कट गया तो यहाँ पर आठ आ गया, तीन से भाग दिया, तीन अट्ठे चौबीस हो गया। इसी तरह से तीन एकम तीन, तीन छंग अट्ठारह हो गया ऊपर, और यहाँ पर ए की पावर थ्री माइनस वन। तो यहाँ पर जब इसको सॉल्व करेंगे तो three A minus eight plus six A square, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर समझ में आ गया बच्चों किस तरीके से आपको प्रश्नों को हल करना है। इस तरीके से आप जो है प्रश्नों को कर सकते हैं। इसमें बच्चों एक चीज़ और भी आप कर सकते हैं कि जो यहाँ पर जो पावर ज़्यादा है वो आप पहले कर सकते हैं, मतलब पावर के घटते क्रम में लिख सकते हैं और उसके बाद फिर जो है आप भाग कर सकते हैं। तो ये प्रक्रिया भी कर सकते हैं और ऐसे भी आप कर सकते हैं। ये आपका आंसर हो गया। इसी तरीके से बच्चों खा प्रश्न भी है तो वो आपका हॉलीडे होमवर्क हो गया समझ लीजिए। तो यहाँ पर जो है जो हम लोगों ने प्रश्न हल किया है वो हमने किया है का और घा, और खा प्रश्न जो है और गा प्रश्न आपका होमवर्क हो गया। इस तरीके से बच्चों आज ये प्रश्नावली हमारी यहीं पर समाप्त हुई। आशा है कि आपको पढ़ाना समझ में आ रहा होगा, पसंद आ रहा होगा। अगर बच्चों पढ़ाना पसंद आया हो, आपको समझ में आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बच्चों बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिले बच्चों। और प्ले लिस्ट पर भी आप विजिट कीजिएगा, class 8th की जो है बच्चों साइंस की भी वीडियो डले हुए हैं, उसको भी देखिए, चैप्टर समझिए, प्रश्नों को आप कर सकते हैं। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में। धन्यवाद। साथ ही बच्चों ये वीडियो क्लासेस फ्री हैं तो अपने फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलना।